हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक question, how do you mean by inflammation and its common effects. ये क्लास नाइन के लिए है जो how do we fall ill chapter से है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है inflammation क्या है और इसका कॉमन इफेक्ट क्या है। सबसे पहले तो ये टर्म inflammation होता क्या है और इसका इफेक्ट क्या है, इसको समझेंगे। inflammation एक प्रोसेस है जो ह्यूमन बॉडी में छोटा मोटा जो कट हुआ या फिर जो चोट लग जाता है उसके कारण हमारा बॉडी जो है खुद प्रोटेक्ट करता है अपने आप को माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, जैसे बैक्टीरिया वगैरह। जैसे हमारा बॉडी कहीं कट गया तो वहाँ पे जो है इन्फेक्शन बहुत ईजिली हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो है हमारा स्किन जो है या फिर ब्लड वेसल जो है वहाँ पे जो प्रेजेंट है या फिर जो टिश्यू है वो ओपन हो जाता है, इसलिए वहाँ पे बैक्टीरिया वगैरह का इन्फेक्शन बहुत जल्दी होगा। इससे बचने के लिए हमारा बॉडी में एक प्रोसेस होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं inflammation. ठीक है, तो इसको लिखेंगे कैसे? ड्यूरिंग इंजरी और our immune system protects against the disease causing micro organism. यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म में बैक्टीरिया होगा, वायरस होगा, जिससे हम लोगों के बॉडी में इन्फेक्शन होता है। This process is known as inflammation और इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं inflammation. और इम्यून सिस्टम में जो सेल्स वर्क करते हैं, जैसे डब्ल्यूबीसी जो है हमारे बॉडी में इन्फेक्शन से बचाता है, तो वही जो है यहाँ पे आकर के इस चीज़, इस प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, और इसके कारण जो है कुछ इफ़ेक्ट्स होते हैं जिसको हम लोग देख सकते हैं। एक तो जहाँ हमारा चोट लगा रहेगा वहाँ पे स्वेल कर जाएगा, मीन्स फूल जाएगा, हमें दर्द फील होगा, मीन्स पेन का कंडीशन होगा। उसके बाद कुछ इफ़ेक्ट होता है, अगर चोट बहुत ज़्यादा होता है तो कभी-कभी बॉडी में फीवर भी आ जाता है। तो फीवर क्यों आता है? क्योंकि बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है और टेम्परेचर बढ़ने से भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो मर जाते हैं हमारे बॉडी में। इसलिए जो है कुछ जो कॉमन इफेक्ट जो जिसको हम लोग बोलते हैं वो क्या हो जाएगा, स्वेलिंग, और जनरल इफेक्ट में होगा फीवर। नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चन ऐसे ही डिस्कस करेंगे। और मेरा बायोलॉजी अगर आप लोगों को समझ में आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और, और भी स्टूडेंट के साथ शेयर कीजिए। Thank you.